नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम बात करेंगे CTET एग्जाम 2023 लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है 29 अक्टूबर 2023 की बड़ी अपडेट में। सबसे पहले बात करेंगे कि ctet के लिए फॉर्म डेट क्या रहेगी, एग्जाम डेट क्या है, ठीक है। देखिए कब से फॉर्म भरा जाएगा और कब से आपका पेपर होगा। बीपीएससी की डेट शुरू आ चुकी है कि 3 नवंबर से भाई वहाँ पर ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। बिहार शिक्षक भर्ती में अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो 3 नवंबर से ऑनलाइन आवेदन शुरू होगा। लेकिन पूरी अपडेट हम इस वीडियो में देखेंगे। देखिए यहाँ पर अपडेट आई थी, बीपीएससी से होगी बहाली, सूबे में सत्तर हजार रिक्त पदों पर शिक्षकों की भर्ती जल्द। उसके बाद देखिए अलग अलग अपडेट आई थी, कहीं पर एक लाख बीस हजार, कहीं पर एक लाख दस हजार, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया बीपीएससी की तरफ से, तब बातें क्लियर हुई। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 29 अक्टूबर 2023 की लेटेस्ट अपडेट, ठीक है। यहाँ पर देखिए सिक्सटी सेवन वी बीपीएससी में पटना के अमन टॉपर रहे, निकिता सेकंड पर, टॉप टेन में चार लड़कियां हैं, ठीक है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आया बिहार सरकार की तरफ से, पूरी अपडेट को देखेंगे अभी। तो चलिए ctet के ऑफिशियल वेबसाइट को भी देखेंगे कि क्या अपडेट है। देखिए ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर यही रही, 29 अक्टूबर तक की अपडेट में अभी तक विज्ञापन को लेकर इंतजार जारी है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या अपडेट आई देखिए, बीपीएससी की तरफ से बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा विज्ञापन संख्या 26 2023 के आलोक में विद्यालय अध्यापकों की काउंसलिंग दिनांक 18/10/2023 से की जा रही है। काउंसलिंग हेतु अधिकांश अभ्यर्थी उपस्थित हो चुके हैं, इसलिए निर्णय लिया गया है कि अब काउंसलिंग की अंतिम तिथि तय की जाए, उसके बाद किसी भी अभ्यर्थी की काउंसलिंग नहीं की जाएगी, ठीक है। यहाँ पर डेट रख दी गई है कि पूर्ण विचारोपरांत यह निर्णय लिया गया है कि जो अनुशंसित अभ्यर्थी अभी तक काउंसलिंग हेतु अपने अपने जिलों में उपस्थित नहीं हुए हैं, उनसे अनुरोध है कि वे दिनांक इकतीस दस दो हजार तेईस की संध्या शाम के सात बजे तक जिला शिक्षा पदाधिकारी के कार्यालय में काउंसलिंग हेतु उपस्थित हो जाएं, ठीक है। और 31 के बाद किसी भी बच्चे की काउंसलिंग नहीं होगी। तो अगर आप लोग बीपीएससी में क्वालिफाइड हो गए हैं, ठीक है, तो आप लोग काउंसलिंग करा लीजिएगा, नहीं तो फिर आपको नौकरी नहीं मिल पाएगी। 2 नवंबर को आपको नियुक्ति पत्र मिलेगा, उसके बाद आपका काम शुरू होगा। तो देखिए अब ctet को लेकर क्या अपडेट है। देखिए ctet का जो नोटिफिकेशन है उसको आना जरूरी है, नहीं तो क्या होगा कि जो बच्चे ctet अपेयरिंग देंगे उनको मौका नहीं मिल पाएगा। तो लास्ट टाइम ctet का रिजल्ट को लेकर मामला फंस रहा था, इस बार ctet के फॉर्म को लेकर मामला फंस रहा है। तो उम्मीद है दोस्तों कि अब ctet का जो नोटिफिकेशन है किसी भी वक्त, जी हाँ दोस्तों, किसी भी वक्त आवेदन शुरू हो सकता है। इसके लिए हमें तैयार रहना है, नहीं तो फिर दिक्कत आएगी बाद में। चलिए दोस्तों, जो भी अपडेट आएगी अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे। तो यहाँ पर जरा ऑफिशियल वेबसाइट पर देखते हैं ctet की। तो यहाँ पर देखिए अभी तक ctet रिजल्ट को लेकर अपडेट है, सबमिट की चैलेंज, तो मतलब अभी तक अलग से कोई अपडेट नहीं आई। उसके बाद बीपीएससी को लेकर देखिए, बिहार में क्या हो रहा है कि सूबे में डोमिसाइल नीति लागू हो, जीतन राम मांझी। इनका मतलब ये है कि वोट दे बिहारी नौकरी पाए बाहरी, ये नहीं चलेगा, ठीक है। इनका मतलब ये है कि जो बच्चे बिहार के बाहर के हैं उनको नौकरी बिहार में नहीं मिलनी चाहिए। एक और बड़ी खबर आई, कानपुर में छात्र ने कक्षा में शिक्षक को गोली मार दी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं।
तो चलिए अगली अपडेट देखते हैं। एक और प्रयास सफल, नियोजित शिक्षक बनेंगे राज्यकर्मी। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं एक और वीडियो में दोस्तों, और भी जो भी अपडेट आएगी अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। तो तैयारी में आप लोग लगे रहिएगा। फिर मिलते हैं, स्टे कनेक्टेड। आपका दिन शुभ हो।